जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy राजस्थान के सबसे लोकप्रिय ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो साथियों, अपनी राजस्थान GK की क्लास चल रही थी, राजस्थान जिला दर्शन, अजमेर जिला दर्शन अपना चल रहा था। कल अपनी ये क्लास हो चुकी है, जिस विद्यार्थी ने नहीं देखी है वो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आज अपना ये सेकंड पार्ट है और आज हम काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर पर चर्चा करेंगे। जो भी मेरे साथी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे राजस्थान SI Sub inspector कर रहे हैं, पुलिस कांस्टेबल, पटवारी, ग्राम सेवक, रीट, किसी भी एग्जाम की ऊपर पीटीटी, बीएसटीसी, तो सभी एग्जाम के लिए आपके लिए एक महत्वपूर्ण होने वाला है ये राजस्थान का जीके। तो बिना देरी के भी स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, यदि आपको आंसर आ रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप आंसर ज़रूर बताएं साथियों। बिल्कुल, अमीर चंद, भंवरलाल, मोर ध्वज और निहाल चंद। सूरध्वज प्रमुख चित्रकार किस शैली से संबंधित थे? पहला है मारवाड़ शैली, सेकंड है मेवाड़ शैली, तीन नंबर है शेखावाटी शैली और चार नंबर है किशनगढ़ शैली। तो ये जो जितने भी चित्रकार दे रखे हैं आपको, इनका संबंध किस चित्र शैली से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा किशनगढ़ शैली। बिल्कुल, सभी का स्वागत है। एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दे साथियों। किशनगढ़ शैली, किशनगढ़ कहाँ पर है? अजमेर जिले में, ध्यान रखना कहाँ पर है? अजमेर में है। और ये सभी मोर ध्वज देखो, कई बार एग्जाम में निहाल चंद और मोर ध्वज ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, राजस्थान में आधार योजना का शुभारंभ अजमेर जिले से कब हुआ था? आधार योजना की जो शुरुआत हुई थी वो अजमेर जिले से हुई थी। कब हुई? तो ये हुई थी 2 अगस्त 2011 में। तो इसका राइट आंसर एक नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखें, किस शैली को कांगड़ा शैली के नाम से भी जाना जाता है? बीकानेर, किशनगढ़, ढूंढाड़ या हाड़ौती? किस शैली को कांगड़ा शैली के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा लाडलू? बिल्कुल आंसर बताएं। बीकानेर, किशनगढ़, बिल्कुल किशनगढ़ हो जाएगा। कौन सी? किशनगढ़। नेक्स्ट, तारागढ़ दुर्ग अजमेर के बारे में असत्य कथन चुनिए। तारागढ़ दुर्ग किस जिले में है? अजमेर में है। कल मैंने इसके बारे में पूरी डिटेल से आपको बता दिया था, कल वाली क्लास आप जरूर देखें, आपको निश्चित तौर पर फायदा होगा एग्जाम में। तो इसके बारे में गलत कथन यहाँ पर पूछा गया है। दुर्ग का निर्माण अजीराज ने 1113 ईस्वी में करवाया तारागढ़ दुर्ग का। दुर्ग में मीरान साहब की दरगाह भी स्थित है। तीन नंबर है, दुर्ग में रूठी रानी उमादे की छतरी है। ये रूठी रानी उमादे ये कौन थी? मारवाड़ के जो शासक थे मालदेव, मालदेव की पत्नी थी उमादे। दुर्ग में चश्मा ए नूर की स्थापना शाहजहां ने की थी। तो गलत कथन क्या हो जाएगा? बिल्कुल चार नंबर हो जाएगा। दुर्ग में चश्मा ए नूर की स्थापना शाहजहां ने नहीं की थी। तो किसने की थी? कल मैंने बताया, आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं।
नेक्स्ट अगला प्रश्न देखें, पुष्कर मेले के बारे में असत्य कथन चुनिए। राजस्थान का सबसे रंगीन मेला है। इस मेले पर 2007 ईस्वी में डाक टिकट जारी किया गया। मेला कार्तिक अमावस्या को समाप्त हो जाता है। इस मेले में सर्वाधिक ऊँटों की बिक्री होती है। पुष्कर मेले के बारे में गलत कथन आपको बताना है। बिल्कुल राजस्थान का सबसे रंगीन मेला पुष्कर अजमेर में बढ़ता है। 2007 ईस्वी में इस पर डाक टिकट भी जारी हुआ था और सर्वाधिक ऊँटों की बिक्री यहीं पर होती है। तो इसका करेक्ट आंसर तीन नंबर हो जाएगा, जो कि असत्य है। ये मेला कार्तिक अमावस्या को नहीं भरता है, ध्यान रखना, कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। तो तीन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, किस शासक को राय पिथौरा के नाम से जाना जाता है? वासुदेव, अजिराज, अर्णोराज या पृथ्वीराज तृतीय? राय पिथौरा के नाम से किस शासक को जाना जाता है? तो पृथ्वीराज तृतीय को जाना जाता है। चार नंबर सभी का राइट आ चुका है आंसर, ये लो। नेक्स्ट अगले प्रश्न की ओर। पृथ्वीराज तृतीय के घोड़े का क्या नाम था? पृथ्वीराज चौहान तृतीय के घोड़े का नाम आपको पूछा गया है। नाट्यरंभा, चेतक, केसर कालवी या लीलण। लीलण लीलण घोड़ी तेजाजी की थी, लोक देवता वीर तेजाजी, इनकी घोड़ी थी लीलण। चेतक घोड़ा था महाराणा प्रताप का। किसका था? महाराणा प्रताप का घोड़ा था चेतक। केसर कालवी किसकी घोड़ी थी? कमेंट बॉक्स में बताएं। नाट्यरंभा पृथ्वीराज तृतीय का था, ध्यान रखना। तो इसका राइट आंसर एक हो जाएगा, नाट्यरंभा पृथ्वीराज चौहान का घोड़ा था। नेक्स्ट, कवि बांधव के नाम से किस शासक को जाना जाता है? पृथ्वीराज तृतीय, आनाजी, विग्रहराज या वासुदेव? तो कवि बांधव के नाम से जाना जाता है विग्रहराज चतुर्थ को। तीन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखें, आनासागर झील का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? अर्णोराज, अजिराज, राज सिंह या उदय सिंह? आज किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। आनासागर झील का निर्माण किसने करवाया? बिल्कुल सभी का राइट आ चुका है। अर्णोराज बिल्कुल एक नंबर राइट है, अर्णोराज के द्वारा करवाया गया, ध्यान रखना। और अजमेर की स्थापना किसने की थी? अजीराज ने ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न। पहला सुल्तान जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर आया था, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, बाबर या कुतुबुद्दीन ऐबक? पहला सुल्तान कौन सा था जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर आया? बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार प्रश्न है दोस्तों। किसका देखे राइट ऑन, बिल्कुल सभी का राइट आंसर आना चाहिए यहाँ पर। मोहम्मद बिन तुगलक आया था। कौन आया था? मोहम्मद बिन तुगलक, एक नंबर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर अकबर कितनी बार आया? गजब का प्रश्न है लाडलू, इसका आंसर बताएं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर अकबर कितनी बार आया था? चार, छः, दस या चौदह? तो बिल्कुल इसका राइट आंसर चार नंबर हो जाएगा।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर बिना देरी के। पुष्कर में 1938 ईस्वी में जन्मे राजस्थान के प्रसिद्ध नगाड़ा वादक जिन्हें नगाड़े का जादूगर भी कहा जाता है, क्या नाम है? नगाड़े का जादूगर जिसका जन्म पुष्कर अजमेर जिले में हुआ, वो कौन है? उनका नाम पूछा गया है। रामकिशन सोलंकी, देवकरण सोलंकी, मोहन जोशी या भीमसेन जोशी? बिल्कुल रामकिशन सोलंकी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान की जलपरी, राजस्थान की जलपरी के रूप में विख्यात तैराकी में अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली देश की पहली महिला तैराक कौन थी? गजब का प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अजमेर से इनका संबंध रहा है तो निश्चित तौर पर आपसे ये प्रश्न पूछा गया। राजस्थान की जलपरी भी इन्हें कहा जाता है। सीमा मिश्रा, हिमा दास, रीमा दत्ता या गीतांजलि दास? बिल्कुल तीन नंबर सभी का राइट है, रीमा दत्ता। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखें, मयो कॉलेज के प्रथम आचार्य कौन थे? मयो कॉलेज कहाँ पर है? अजमेर में ही है। इसके प्रथम आचार्य कौन थे? James Peter, colonel Walter, Oliver Saint या जॉन मैकाय? बिल्कुल इसका राइट आंसर तीन नंबर हो जाएगा, ओलिवर सेंट। नेक्स्ट, कौन सी जनजाति कनिवाब की गद्दी को अपना गुरुद्वारा मानती है? कौन सी जनजाति है जो कनिपाव की गद्दी को अपना गुरुद्वारा मानती है? कालबेलिया, भील, डामोर या ग्रासिया? तो बिल्कुल एक नंबर राइट हो जाएगा, कालबेलिया। नेक्स्ट, कौन सा स्थान परमारों की राजधानी रहा है? परमारों की राजधानी कौन सा स्थान रहा है? तो ये रहा है अराई। कौन सा स्थान? अराई। एक नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा आप सभी का। जल्दी करवा रहा हूँ क्योंकि एसआई वाले जो स्टूडेंट है Sub inspector की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए समय कम बचा है। मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं कम समय में आपको अधिक परसेंट कवर करवा सकूँ, अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो। अगला देखें, सेठ दामोदर दास द्वारा स्थापित राज्य की प्रथम सूती वस्त्र मिल कौन सी थी? राज्य की प्रथम सूती वस्त्र मिल थी और सेठ दामोदर दास द्वारा स्थापित की गई। The Krishna mill, Edward mill, Mahalakshmi mill या गंगा सिंह मिल? तो कौन सी मिल थी दोस्तों, आंसर बताएं। तो बिल्कुल द कृष्णा मिल थी, इसका राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, हिंदुस्तान मशीन टूल्स HMT की स्थापना अजमेर में सन उन्नीस सौ सड़सठ में किस देश के सहयोग से की गई? कनाडा, अमेरिका, रूस या चेकोस्लोवाकिया?
एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा चकोस्लोवाकिया, बिल्कुल यहाँ पर चार नंबर सभी का राइट है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, कवि जैनक ने पृथ्वीराज विजय नामक साहित्यिक ग्रंथ की रचना निम्न में से किस स्थान पर की थी? सबसे पहले पता होना चाहिए कि पृथ्वीराज विजय की जो ग्रंथ है इसकी रचना किसके द्वारा की गई? कवि जैनक के द्वारा। और किस स्थान पर की? ब्यावर, किशनगढ़, अरई या पुष्कर। तो इसकी जो रचना की गई थी वो की गई थी पुष्कर में। कहाँ पर? पुष्कर अजमेर में। नेक्स्ट, पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? अजयराज, अर्णोराज, विग्रहराज या पृथ्वीराज तृतीय। तो वराह मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? अर्णोराज के द्वारा। किसके द्वारा? अर्णोराज के द्वारा। और अर्णोराज ने भी आना सागर झील का निर्माण करवाया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है, किस मुगल शासक ने सर्वाधिक पुष्कर झील को नुकसान पहुंचाया? बाबर, हुमायूं, जहांगीर या औरंगजेब। सर्वाधिक पुष्कर झील जो अजमेर में है इसको सर्वाधिक बार नुकसान किस शासक ने पहुंचाया? कमेंट बॉक्स में आंसर बताएं लाडलू। बिल्कुल औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब। चार नंबर हो जाएगा राइट। अगला देखें, अजमेर के किस स्थान पर पेचवर्क प्रसिद्ध है? किस स्थान का पेचवर्क प्रसिद्ध है? किशनगढ़, सलीमाबाद, तिलोनिया या पुष्कर। पेच का जो वर्क कार्य जो किया जाता है वो कहाँ का प्रसिद्ध है अजमेर में? बिल्कुल तिलोनिया का। कहाँ का? तिलोनिया। तीन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला देखें, किस नदी को सिक्कों की रानी भी कहा जाता है? लूणी, खारी, सोमल या चंद्रा। सिक्कों की रानी किस नदी को कहा जाता है? बिल्कुल तीन नंबर राइट है, सोमल। कौन सी? सोमल। नेक्स्ट, अगला देखें, 11 अक्टूबर 2017 को किशनगढ़ एयरपोर्ट का शुभारंभ किया गया। ये प्रदेश का कौन सा एयरपोर्ट था? किशनगढ़ जो एयरपोर्ट है, किशनगढ़ अजमेर में जो हवाई पट्टी है, इसका शुभारंभ हुआ था 2017 में। ठीक है, ये कौन सा एयरपोर्ट था? चौथा, पांचवा, छठवां या सातवां? बहुत ही गजब का प्रश्न है लाडलू। तो ये प्रदेश का, देश राज्य का सातवां एयरपोर्ट था। कौन सा? सातवां। नेक्स्ट देखें, प्रदेश के पहले मेगा फूड पार्क का विकास कहाँ किया गया? तबीजी, पुष्कर, रूपनगढ़ या नसीराबाद। तो इसका तीन नंबर राइट हो जाएगा रूपनगढ़ में। नेक्स्ट, पुष्कर झील के किनारे राजा मानसिंह प्रथम द्वारा निर्मित महल का क्या नाम है? मानसिंह ने जो एक महल बनवाया था पुष्कर झील के किनारे, उसका नाम क्या है? मानमहल, स्वर्ण महल, सोनी महल या फूल महल।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मान सिंह ने अपने नाम नाम पर ही बनवाया था। मान सिंह में मान आ रहा है तो मान महल क्या हो जाएगा? मान महल हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला देखें, कथक कलाकार पंडित दुर्गालाल किस कला में सिद्ध थे? तो दुर्गालाल किस कला में माहिर थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल पखावज कला। दो नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। निम्न में से किसका देहांत अजमेर में हुआ? अर्जुनलाल सेठी, दयानंद सरस्वती या दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर तीन नंबर हो जाएगा, अर्जुनलाल सेठी और दयानंद सरस्वती का। इसलिए महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? अजमेर में ही है, ध्यान रखना। नेक्स्ट आगे देखें, सन उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में किस देश के सहयोग से पुष्कर झील की सफाई की गई? अमेरिका, कनाडा, रूस या जापान? राजस्थान की सबसे प्रदूषित झील है पुष्कर झील। इसकी सफाई किस देश के सहयोग से की गई? दूसरे देश को यहाँ पर आना पड़ा सहयोग करने के लिए, उन्होंने मदद की थी, तो ये कनाडा है। कौन सा देश है? कनाडा। तो दो नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सेकंड। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने तीन मई 2016 को पुष्कर में सावित्री माता मंदिर की पहाड़ी पर रोपवे की शुरुआत की। ये प्रदेश का कौन सा रोपवे था? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा रोपवे? वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री ने की थी तीन मई 2016 को। सावित्री माता मंदिर है जो पुष्कर में, इसके अलावा सुंदा माता मंदिर है जो जालोर में, वहाँ पर भी रोपवे लगवाया गया, जयपुर में भी है। तो ये कौन सा रोपवे था पूछा गया, काफ़ी अच्छा प्रश्न है लाडलू। तो दो नंबर हो जाएगा, तीसरा था। कौन सा था? तीसरा। नेक्स्ट अगला देखें, किस नदी को मरुस्थल की गंगा भी कहा जाता है? मासी, लूणी, बनास या रूपनगढ़? मरुस्थल की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो वो अपनी लूणी नदी है। कौन सी नदी है? लूणी नदी। नागपाड़ अजमेर से निकलती है ये। नारायण सागर बांध की नींव देश के किस राष्ट्रपति ने रखी थी? नारायण सागर बांध की नींव किस राष्ट्रपति के द्वारा रखी गई? राजेंद्र प्रसाद, के आर नारायण, सर्वपल्ली राधाकृष्णन या प्रतिभा पाटिल? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने रखी थी। अगला प्रश्न देखें, अजमेर जिले के रामसर में बकरी प्रजनन फार्म वे विकास केंद्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? बकरी प्रजनन केंद्र है रामसर अजमेर जिले में, तो किस देश के सहयोग से इसको स्थापित किया गया आपको पूछा गया है। ये ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं कई बार, तो ये इसका राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा, बिल्कुल स्विट्जरलैंड सभी का राइट है। अगला, कानपुर अजमेर के निवासियों के साथ अमेरिकी राष्ट्रपति जिसने सात नवंबर 2010 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की थी, क्या नाम है उनका? यहाँ पर अमेरिकी राष्ट्रपति का नाम आपको पूछा गया है।
बहुत ही गजब का प्रश्न है। बराक ओबामा कौन थे? वो बराक ओबामा थे, ठीक है, अमेरिका के राष्ट्रपति। राजस्थान की सबसे प्राचीनतम डेयरी का क्या नाम है? अजमेर जिले में है राजस्थान की सबसे पुरानी डेयरी, पद्मा, शारदा, सरस या अमूल? तो सबसे पुरानी जो डेयरी है वो यहाँ पर है पद्मा डेयरी। कौन सी? पद्मा। एक नंबर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, राजस्थान का कौन सा किला मुस्लिम स्थापत्य का एकमात्र दुर्ग है? टोडगढ़, केहरीगढ़, अजमेर या तारागढ़? पूरी मुस्लिम शैली में बना हुआ राजस्थान का एकमात्र दुर्ग कौन सा है, किला कौन सा है? तो ये अजमेर का किला है, मैगजीन का किला, अकबर का किला। तो इसका तीन नंबर यहाँ पर सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसके अलावा अपना अजमेर जिला दर्शन यही समाप्त करते हैं। कुछ प्रश्न और भी मुझे ऐसे लग रहे हैं कि बचे हुए हैं, तो यदि आप साथी यदि चाहते हैं तो कल की जो एक छोटी सी क्लास में हम बचे हुए जो प्रश्न हैं जितने भी थोड़े बहुत वो हम कवर करवा देंगे, इसलिए आप कमेंट बॉक्स में बाद में ज़रूर बता देना। इसकी PDF हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या टेलीग्राम में जाकर आप सर्च कर सकते हैं study exam academy. Study exam academy नाम से इंस्टाग्राम आईडी है हमारी, वहाँ पर आप फॉलो करके आपका कोई भी डाउट है तो आप पूछ भी सकते हैं साथियों। और इसी के नाम से हमारा फेसबुक पेज भी है Study Exam Academy का। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अपने व्हाट्सअप स्टेटस पर शेयर करें और क्लास में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अभी सभी साथियों का। निश्चित रूप से आपको आपकी अपनी मंजिल मिलेगी। जो साथी राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कंप्यूटर का लगभग 80-90% कोर्स सिलेबस करवा दिया गया। इस चैनल पर आप देख सकते हैं पूरा महिला बाल अपराध पूरा सौ परसेंट कवर करवा दिया गया है। और भी बहुत सारी क्लासें हो चुकी है, चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं, अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है और आप फ़ायदा निःशुल्क उठा सकते हैं घर बैठे। धन्यवाद, जय हिंद।